जब पहली बार माधुरी दीक्षित को हुआ था स्टारडम का एहसास। जी हाँ, एयरपोर्ट के बाहर बच्चे मांग रहे थे उनसे ऑटोग्राफ। जी, लगभग तीन दशक लंबे अपने फिल्मी करियर में माधुरी दीक्षित ने सत्तर से ज़्यादा हिंदी फिल्मों में काम किया है। यह उन कुछ अभिनेत्रियों में से एक ही हैं जो अपनी शादी के बाद भी फिल्मों में काम करती रही है। आज माधुरी का जन्मदिन है। अनिल कपूर और माधुरी दीक्षित ने एक साथ कई हिट फिल्में दी हैं। ऐसी ही एक फिल्म है तेजाब। इस फिल्म के बाद ही माधुरी को स्टारडम मिला था और लोग उन्हें पहचानने लगे थे। यहाँ तक कि कई लोग उन्हें माधुरी की जगह मोहिनी कहने लगे थे। फिल्म की कहानी एक ऐसे छात्र की थी जो भारतीय सेना में शामिल होने के सपने देखता है, लेकिन दुर्भाग्यवश परिस्थितियां उसे क्रिमिनल बना देती हैं। फिल्म का गाना एक दो तीन सुपरहिट साबित हुआ था। आज भी इस गाने को क्लासिक माना जाता है। इसका रीमेक भी बन चुका है। यह फिल्म गोल्डन जुबली हिट थी और साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बनी थी। यह फिल्म माधुरी दीक्षित और अनिल कपूर के करियर में बेंचमार्क साबित हुई। इसके बाद दोनों एक्टर्स की गिनती सुपरस्टारों में होने लगी थी। माधुरी ने एक इंटरव्यू में कहा था, जब तेजाब रिलीज हुई तो मैं एक फिल्म कर रही थी जहां हम तीन लड़कियां डांस कर रही थी। उस समय मैं इतनी लोकप्रिय नहीं थी, इसलिए मुझे हमेशा पीछे खड़ा किया जाता था, लेकिन फिल्म हिट होने के बाद फ्रंट लाइन में आ गई मैं। माधुरी ने फिल्म की सक्सेस पर बातें करते हुए कहा था, जब तेजाब रिलीज हुई तो मैं अपनी बहन की शादी के लिए अमेरिका गई थी। जब मैं भारत लौटी तो हवाई अड्डे पर अपनी कार की ओर जा रही थी, तभी बच्चे मुझे देखकर चिल्लाने लगे, वो देखो हीरोइन, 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 और वे सभी मेरी तरफ दौड़ पड़े। बाद में मुझे उन्हें ऑटोग्राफ देकर बहुत खुशी हुई। क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म के लिए पहली पसंद माधुरी नहीं थी, बल्कि मीनाक्षी शेषाद्री थी, लेकिन फीस और तारीख की वजह से वो यह फिल्म नहीं कर पाई और बाद में माधुरी को साइन कर लिया गया। इस फिल्म ने माधुरी को वो पहचान दिलाई जिनकी उन्हें कल्पना भी नहीं की थी।